हेलो एवरीवन, ये ELECTRICITY CLASS 10 SCIENCE CHAPTER 12 NCERT solution का पार्ट 1 है। इस पार्ट में हम एक्सरसाइज के क्वेश्चन 1 टू क्वेश्चन 10 सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने से पहले बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप लोगों का थ्योरी का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो न्यूमेरिकल बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। तो जिनका थ्योरी का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएँ, वहाँ थ्योरी के दो वीडियो हैं, उन दोनों वीडियो को पहले देखिए, उसके बाद फिर इस वीडियो को देखिए। अदरवाइज़ अगर आप डायरेक्टली इस वीडियो को देखेंगे बिना थ्योरी को देखे हुए तो आपको समझ में बिल्कुल नहीं आएगा। चलिए अब क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्वेश्चन 1 में एक पीस ऑफ वायर है जिसकी रेसिस्टेंस आर है और उस वायर को 5 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया और जो 5 इक्वल पार्ट्स आए उसे पैरेलली सर्किट में जोड़ दिया गया। If the equivalent resistance of this combination is R dash, और उसका अगर इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस जो कॉम्बिनेशन हमने बनाया 5 इक्वल पार्ट्स का आर डैश है, तो आपको बताना है ratio of R upon R dash. Resistance of wire given है हमें, लिख लीजिए पहले, resistance of wire is equals to R. ठीक है, किसी भी वायर का रेसिस्टेंस जो होता है वो उस वायर के लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। हमने क्या किया है, उस वायर को 5 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। अगर पूरे वायर की रेसिस्टेंस आर है तो जितने भी इक्वल पार्ट्स आए उसकी रेसिस्टेंस क्या हो जाएगी, आर अपॉन फाइव, क्योंकि रेसिस्टेंस जो होता है वो एल के प्रोपोर्शनल होता है, मतलब लेंथ ऑफ वायर जितनी ज़्यादा रेसिस्टेंस उतना ज़्यादा, लेंथ जितनी कम रेसिस्टेंस उतनी कम। हमने लेंथ को हम 1/5 कर दिया है तो रेसिस्टेंस भी 1/5 हो जाएगा। तो लिखिए resistance of each equal part, resistance of each equal part R upon five equals to R upon five. और इस 5 इक्वल पार्ट्स को पैरेलली हमने जोड़ा है, तो पैरेलल के केस में जो इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस होता है वो क्या होता है, one upon R one plus one upon R two, जितने रहेंगे 5 है तो आर फाइव तक जाएगा। तो लिखिए one upon R one plus one upon R two, R three, R four and R five. R equivalent R dash question में मेंशन था, हमने यहाँ पे आर डैश डाल दिया है। आर वन मतलब आर अपॉन फाइव, सारे ही आर अपॉन फाइव है, आर टू भी वही है सेम, आर थ्री भी सेम है आर अपॉन फाइव, ठीक है, 5 हो गए। सब रिवर्स हो जाएंगे क्योंकि 1 अपॉन है, तो ये हो जाएगा five upon R, plus five upon R. Five upon R पूरे में से कॉमन ले लो आप, तो क्या हो जाएगा, one plus one plus one plus one plus one, that is five हो गया ये, that is five upon R into five which will be equals to twenty five upon R. अब देखिए वन अपॉन are dash क्या हो गया, ट्वेंटी फाइव अपॉन आर. हमें क्या निकालना है, R upon R dash, R को उधर भेज दीजिए, R upon R dash equals to twenty five upon one which will be equals twenty five. तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा, D, D is correct. Question two है, which of the following term does not represent electrical power in a circuit. कौन सा टर्म इलेक्ट्रिकल पावर को रिप्रेजेंट नहीं करता है? इलेक्ट्रिकल पावर का फॉर्मूला होता है V into I, potential difference, potential difference into current, ठीक है। और हमको पता है कि V जो होता है वो होता है I R, तो I R into आई, यहाँ पे लिख लीजिए V equals to I R. तो इससे क्या आया, आई स्क्वायर आर. अब ऑप्शन चेक करते हैं, फर्स्ट कर रहा है, सी ये तो फॉर्मूला ही है, डी को चेक कर लेते हैं, वी स्क्वायर अपॉन आर, तो वी होता है I R, तो V square means I square R square upon R, cancel हो जाएगा ये, तो बचा क्या आई स्क्वायर आर, मतलब यही आया, मतलब ये भी आ रहा है, तो कौन सा नहीं होगा, बी नहीं होगा, I R square, क्योंकि इसमें आर दो बार आया है, I R into I R, तो पावर होता है we into आई, ना कि we into are. तो देखिए correct, option B is correct. Question three, an electric bulb is rated 220 volt and 100 watt. इसका मतलब ये हुआ कि अगर 220 वोल्ट का वोल्टेज सप्लाई करेंगे तो वो बल्ब 100 वॉट का पावर कंज्यूम करेगा। कह रहे कि अगर सेम बल्ब को 110 वोल्ट पे ऑपरेट करेंगे तो कितना पावर कंज्यूम करेगा। पहले हम देखते हैं पावर का फॉर्मूला क्या होता है। P equals to V I. इस फॉर्मूले को आप यूज़ नहीं कर सकते इसमें, और अगर आपको नहीं पता कि क्यों नहीं, क्यों यूज़ नहीं कर सकते, आप कमेंट सेक्शन में पूछिए, I will reply you. यहाँ पे जो फॉर्मूला यूज़ होगा वो यूज़ होगा वी स्क्वायर अपॉन आर, ठीक है। तो वी तो हमें पता है 110 वोल्ट है, लेकिन आर नहीं पता है। तो ये जो फर्स्ट केस है जिसमें 220 वोल्ट का वोल्टेज सप्लाई हो रहा है और पावर 100 what है, वहाँ से हम आर निकालेंगे कि केस फर्स्ट, जब पोटेंशियल डिफरेंस 220 वोल्ट है और पावर 100 what है, तो P equals to V square upon R, P is 100 watt, V is 220, तो 220 इंटू 220, आर तो कैलकुलेट ही करना है। तो आर क्या हो जाएगा, ये 100 इधर डिवाइड हो जाएगा, 220 इंटू 220 अपॉन 100, कैंसिल हो गया, तो बचा 22 इंटू 22, that is 484। तो बल्ब का रेसिस्टेंस जो हो गया 484 ओम हो गया। अब देखिए बल्ब का रेसिस्टेंस तो चेंज कभी नहीं करेगा, फर्स्ट केस में भी रेसिस्टेंस यही रहेगा और इस केस में भी रेसिस्टेंस यही रहेगा। अब देखिए केस 2, जब उसमें हमारे पास पोटेंशियल डिफरेंस 110 वोल्ट है, ठीक है, रेसिस्टेंस 484 ओम है, हमें निकालना है power consume, P equals to V square upon R, V is 110, तो 110 इंटू 110 अपॉन 484। 11 से ये 10 टाइम्स में जाएगा और 11 से ये 44 टाइम्स में जाएगा, 11 से ये भी 10 टाइम्स में जाएगा और ये 4 टाइम्स में जाएगा, that is 100 upon 4 which means 25 watt. तो ऑप्शन यहाँ पे आपका डी करेक्ट होगा, करेक्ट, 25 वॉट। इसमें सिर्फ एक ही ट्रिक था कि P equals to V I use नहीं होगा। क्यों यूज नहीं होगा आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं अगर आपको नहीं पता है, I will reply. अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन 4 में दो वायर हैं जिसकी लेंथ इक्वल है, डायमीटर इक्वल है और सेम मटेरियल है। सपोज ये वायर 1 है और सपोज ये वायर 2 है, length equal, diameter equal, same material, तो रेसिस्टेंस भी सेम होगा, तो मैं मान लेता हूँ रेसिस्टेंस आर है। इन दोनों वायर को पहले सीरीज में जोड़ते हैं और फिर हीट प्रोड्यूस निकालते हैं, फिर इन दोनों वायर को जोड़ते हैं पैरेलल में और फिर हीट प्रोड्यूस निकालते हैं। इस क्वेश्चन में आपको बताना है heat produced in series upon heat produced in parallel का क्या रेशियो होगा इनमें से, ठीक है। पोटेंशियल डिफरेंस सीरीज और पैरेलल दोनों ही केस में सेम दिया हुआ है, ठीक है। तो मैं मान लेता हूँ कि दोनों के रेसिस्टेंस आर है, वायर के रेसिस्टेंस आर है और पोटेंशियल डिफरेंस we है। Let resistance of each wire each wire and potential difference B R and V. हमें क्या निकालना है? हीट प्रोड्यूस। तो पहले देखते हैं हीट प्रोड्यूस का फॉर्मूला क्या होता है। वो होता है वी आई टी. वी यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस है, I current है और टी टाइम है। न्यूमेरिकल में मेंशन है कि we same है, तो हम कोशिश करेंगे ये पूरा फॉर्मूला we में आ जाए। इसको मैं लिख रहा हूँ V into V upon R into T. मैंने आई की जगह पे लगा we upon are, क्यों? क्योंकि V equals to I R होता है। ठीक है, तो इससे क्या हो गया? V square T upon R. तो हीट प्रोड्यूस का फॉर्मूला है V square T upon R हो गया। हमें निकालना है हीट प्रोड्यूस्ड इन सीरीज, तो क्या हो जाएगा? V square T upon equivalent resistance in series. Heat produced in parallel, ये हो जाएगा V square T upon equivalent resistance in parallel. अब इन दोनों को डिवाइड कर दे रहे हैं, H S upon H P, तो क्या हो गया? V square T upon R S upon V square T upon R P. तो V square T R S, R P ऊपर चला जाएगा, R P upon V square T, तो ये कैंसिल हो गया, तो बचा क्या हमारे पास? R P upon R S. H S upon H P, heat produce in series upon heat produce in parallel हो गया, equivalent resistance in parallel upon equivalent resistance in series. तो हम निकालना है आर पी और आर एस, ठीक है। तो केस फर्स्ट लेते हैं जब वो सीरीज में जुड़े होते हैं। Case first for series connection, जब दोनों ही वायर को हमने सीरीज में जोड़ रखा है, तो इस केस में इक्विवेलेंट कैसे निकालेंगे? इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस दोनों को ऐड करना होता है, तो इस केस में क्या हो जाएगा? R plus R that is two R, इसको आर एस मैंने मान रखा है तो आर एस रखिए। Case two for parallel connection, इस केस में क्या होता है? इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस आर पी क्या होगा? One upon R plus one upon R that is two upon R, तो आर पी क्या हो जाएगा? रिवर्स हो जाएगा आर अपॉन टू। अब देखिए R P upon R S यही निकालना है हमें, क्योंकि यही है H S upon H P. R P है आर अपॉन टू और आर एस है टू are, इसको वन से हम डिवाइड कर देना, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आर अपॉन टू रिवर्स कर दीजिए तो क्या हो जाएगा? One upon two R, R R cancel, तो ये क्या है? One upon four, which means one is to four. तो ऑप्शन कौन सा होगा? C, C is correct. I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कोई क्वेरी है तो पूछे कमेंट सेक्शन में।
फाइव है, अगर दो पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस कैलकुलेट करना हो तो वोल्ट मीटर को सर्किट में कैसे आप जोड़ते हैं। तो देखिए सपोज मैंने एक लिया रेसिस्टेंस, सपोज एक पॉइंट ये है और एक पॉइंट ये है, और इन दोनों के बीच का हमें पोटेंशियल डिफरेंस निकालना हो तो वोल्ट मीटर हमेशा सर्किट में पैरेलल में जोड़ते हैं, तो ऐसे जोड़ेंगे। क्या लिखना पड़ेगा आपको, अब volt meter is connected in parallel to measure the potential difference between two point in circuit, to measure the potential difference between two points in a circuit. हमेशा पैरेलल में ध्यान रखिएगा, two points in, in a circuit. Question six में एक कॉपर वायर है जिसकी डायमीटर गिवन है 0.5 मिलीमीटर और रेसिस्टिविटी गिवन है 1.6 into ten to the power minus eight ohm metre. What will be the length of this wire to make its resistance 10 ohm? अगर वायर की रेसिस्टेंस 10 ओम बनानी हो तो लेंथ क्या होगी उस वायर की। गिवन क्या क्या है देखिए, सपोज मैं करता हूँ ये कोई कॉपर वायर है, ठीक है, इसकी डायमीटर गिवन है आपको 0.5 एम एम। सेकेंड चीज़ गिवन है आपको रेसिस्टिविटी, जिसको हम लोग रो से कहते हैं, 1.6 into ten to the power minus eight ohm metre. Resistance given है 10 ओम। हमें निकालनी है इस वायर की लेंथ, लेंथ क्या होगी ये बतानी है। तो देखिए इसके लिए फॉर्मूला होता है resistance equals to rho L upon A. Rho resistivity है, एल लेंथ ऑफ वायर है और ए है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। मैं लिख दे रहा हूँ A is area of cross section, वो मैं एक्सप्लेन करूँगा क्या है वो। तो हमारे पास रो भी है, आर भी है, ए नहीं है, एल कैलकुलेट करना है। तो पहले हम ए निकालेंगे, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। इसको कहते हैं एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, ठीक है। ये क्या है, सर्किल है, इसकी डायमीटर गिवन है तो रेडियस निकाल लेंगे। इसे डायमीटर 0.5 मिलीमीटर है तो रेडियस क्या हो जाएगा, diameter upon 2, that is 0.5 upon 2 which will be equal to 0.25 millimetre है। इसको आप कन्वर्ट कर लीजिए मीटर में, तो मिलीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए 1000 से डिवाइड करना पड़ता है। तो मैं इसको क्या करता हूँ, इस 1000 को मैं ऊपर भेज देता हूँ, ten to the power minus three metre. हमारे पास रेडियस आ गया, इसका एरिया नहीं निकल जाएगा। तो लिखिए area of cross section, सर्कुलर है तो एरिया क्या होगा, पाई आर स्क्वायर। पाई की वैल्यू मैं 3.14 यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, और रेडियस क्या है, ये है, तो डाल दीजिए 0.25 into ten to the power minus three whole square. 3.14 को ऐसे रहने दीजिए, इसका स्क्वायर हो जाएगा सिक्स ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर सिक्स टू फाइव होता है। यहाँ पहले से था दो डेसिमल, डेसिमल के बाद दो डिजिट तो फोर डिजिट हो जाएगा, तो zero point zero six two five, zero six two five, ten to the power minus three तो ten to the power minus six हो जाएगा ये। 3.14 को अगर zero point zero six two five से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा आपका zero point one nine six two five zero into ten to the power minus six. अब हमारे पास एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन भी आ गया, अब हम लोग लेंथ निकाल सकते हैं। R equals to rho L upon A, तो पहले यहाँ से हम एल का फॉर्मूला निकाल देते हैं, क्या हो जाएगा, ए को जब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए तो R into A upon rho. R क्या है, ten ohm, area of cross section ये है zero point one nine six two five zero into ten to the power minus six, और रेसिस्टिविटी है one point six into ten to the power minus eight ohm metre, ठीक है। इसको मैं यहाँ भेज दे रहा हूँ, ऊपर भेज दे रहा हूँ, तो ये यहाँ पे माइनस में है तो यहाँ क्या हो जाएगा, प्लस में, ख़त्म हो गया ये। टेन को इससे मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ तो ये क्या होगा, डेसिमल एक डिजिट फॉरवर्ड चला जाएगा, मतलब कि ten into this one point nine six two five zero और minus six plus eight two, ten square मतलब हंड्रेड अपॉन वन पॉइंट सिक्स। इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो डेसिमल दो डिजिट आगे चला जाएगा, फिर one nine six point two five zero upon one point six. अब यहाँ पे हम एक काम करेंगे, ये जो डेसिमल है इसको हटाते हैं, यहाँ पे डालते हैं थाउजेंड, और ये डेसिमल हटाते हैं, यहाँ पे डालते हैं टेन, ठीक है। Zero zero cancel, zero zero cancel, तो बचा क्या, one nine six two five upon sixteen into ten. Six two five को सिक्सटीन से डिवाइड करेंगे तो ये आता है one two two seven point two. यहाँ पे रह क्या गया, टेन, मतलब मैंने इसको इससे डिवाइड किया तो ये आया, नीचे टेन है, डेसिमल एक बार पहले आ जाएगा, तो one two two point seven two metre, ये होगी लेंथ ऑफ वायर है। इस क्वेश्चन में थोड़ा कॉन्सेप्ट भी था और मेन था कैलकुलेशन। कैलकुलेशन को जितना इजी मैं कर सकता था उतना मैं इजी मैंने कर दिया। सिर्फ एक पार्ट है मैंने यहाँ पे छोड़ा कि one nine six two five को सिक्सटीन से डिवाइड करना है, ये तो आप डिवीजन तो कर ही सकते हैं। उसका रिजल्ट आया था one two two seven point two, ten से डिवाइड करेंगे तो डेसिमल एक डिजिट पहले चला जाएगा, तो ये आपका आंसर आया one two two point seven two metre.
अब आते हैं इसके सेकेंड पार्ट। सेकेंड पार्ट है how much does the resistance change if the diameter is double. कह रहा है अगर डायमीटर को डबल करेंगे तो रेसिस्टेंस पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। इसके लिए क्या करेंगे, पहले हम रेसिस्टेंस और डायमीटर के बीच में एक रिलेशनशिप स्टैब्लिश करेंगे। वो कैसे करेंगे वो देखिए। रेसिस्टेंस का फॉर्मूला होता है रो एल अपॉन ए। ए क्या था, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जो था पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो रो एल पाई, रेडियस को हम लिख सकते हैं diameter upon two whole square लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, rho L pi D square upon four, इस फोर को ऊपर भेज दीजिए तो four rho L pi D square. तो रेसिस्टेंस इक्वल्स टू क्या हो गया, four rho L pi D square. तो देखिए रेसिस्टेंस और डायमीटर के बीच में क्या रिलेशनशिप निकला, रेसिस्टेंस इनवर्सली प्रोपोर्शनल आया स्क्वायर ऑफ इट्स डायमीटर, ठीक है। लिखिए since resistance of wire is inversely proportional to to square of its diameter, to square of its diameter. Question क्या था, डायमीटर डबल करेंगे तो रेसिस्टेंस पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। इसको डबल करेंगे तो इसका स्क्वायर क्या हो जाएगा, वन अपॉन फोर, तो रेसिस्टेंस क्या हो जाएगा, one upon fourth. So if diameter is doubled resistance will be one fourth, will be one fourth. तो करंट रेजिस्टेंस क्या है, करंट रेजिस्टेंस टेन ओम है, तो वन फोर्थ क्या होगा, मतलब कि ten upon four that is two point five ohm. अगर डायमीटर डबल कर देंगे तो रेजिस्टेंस जो होगा वो टू पॉइंट फाइव ओम हो जाएगा। एक बार फिर समझ लीजिए, हमने निकाला यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जो है वो डायमीटर के स्क्वायर का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। इसका मतलब ये जिस रेशियो में बढ़ेगा उसका स्क्वायर करके देख लेंगे, उसी रेशियो में ये घट जाएगा। तो डायमीटर डबल हुआ तो डबल का स्क्वायर क्या होता है, फोर, तो वन अपॉन फोर, तो resistance one four that is two point five ohm. Question eight में एक अननोन रेसिस्टर है, मतलब जिसकी रेसिस्टेंस मालूम नहीं है हमें, उसको ट्वेल्व वोल्ट के बैटरी से जोड़ दिया जाता है। कह रहा है उस सर्किट में two point five milli ampere current जा रहा है, find the value of the resistance. आपको रेसिस्टेंस की वैल्यू निकालनी है। गिवन क्या क्या है, ट्वेल्व वोल्ट की बैटरी से जोड़ रहे हैं, मतलब पोटेंशियल डिफरेंस ट्वेल्व वोल्ट है। लिख लीजिए V equals to twelve volt.
करंट जा रहा है 2.5 मिली एम्पियर, तो लिख लीजिए I equals to 2.5 milli ampere. एक चीज़ ध्यान दीजिए, करंट का एसआई यूनिट एम्पियर होता है, ठीक है, तो मिली एम्पियर में तो कन्वर्ट करना पड़ेगा आपको एम्पियर में, तो उसके लिए क्या करेंगे, थाउजेंड से डिवाइड करेंगे, ये एम्पियर हो जाएगा। तो थ्री डेसिमल को थ्री डिजिट पहले कर देंगे तो zero point zero zero two five ampere ये करंट हो गया। ओम्स लॉ से V equals to I R होता है, हमें आर कैलकुलेट करना है, that is V upon I. V यहाँ पे है 12 वोल्ट और आई है zero point zero zero two five. मैं इस डेसिमल को हटा रहा हूँ यहाँ पे और डाल रहा हूँ one two three four zero, मतलब फोर डिजिट था, ठीक है। तो बचा क्या, ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव से कैंसिल कीजिए इसको, ये हो जाएगा four hundred. Twelve into four forty eight, मतलब रेसिस्टेंस जो होगा वो होगा four eight zero zero ohm. तो resistance of the resistor will be equal to forty eight hundred ohm. Question nine में फाइव रेसिस्टर्स गिवन है आपको, जिसकी रेसिस्टेंस है zero point two ohm, zero point three ohm, zero point four ohm, zero point five ohm and twelve ohm, और इन सबको सीरीज में जोड़ दिया गया है नाइन वोल्ट के बैटरी के साथ। आपको बताना है कि जो ट्वेल्व ओम का रेसिस्टर है उससे कितना करंट फ्लो कर रहा है। मैं एज्यूम करता हूँ पहले ये R one, R two, R three, R four और आर फाइव है। Let R one is zero point two, R two is zero point three, R three is zero point four, R four is zero point five and R five is equals to twelve ohm. ठीक है, इन सबको आपने सीरीज में जोड़ा है तो इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस क्या होगा, सीरीज में क्या होता है, पूरे सर्किट का अगर निकालना है कंबाइंड रेसिस्टेंस तो सबको मैं ऐड कर देते हैं, R one, R two, R three, R four plus R five, zero point two, zero point three, zero point four, zero point five और लास्ट में है ट्वेल्व। तो zero point two, zero point three, zero point five, zero point five, zero point five, one, one plus point four, one point four means thirteen point four. तो पूरे सर्किट का रेजिस्टेंस क्या हो गया, थर्टीन पॉइंट फोर। ठीक है, एक चीज़ आप ध्यान रखना, सीरीज में करंट हमेशा सेम जाता है हर रेसिस्टर से। ठीक है, तो हमारे पास आर इक्विवेलेंट आ गया, पोटेंशियल डिफरेंस हमें गिवन है नाइन वोल्ट जो बैटरी का है। ठीक है, हमें आई कैलकुलेट करना है, तो ओम्स लॉ से V equals to I R, I equals to V upon R. V क्या है नाइन वोल्ट और आर क्या है थर्टीन पॉइंट फोर। ठीक है, ये हो जाएगा ninety upon one thirty four, cancel कीजिए ये forty five six sixty seven. इसको डिवाइड करने पे आता है ये zero point six seven ampere.
Zero point six seven ampere, मतलब सर्किट में यही करंट जा रहा है। तो मैंने क्या बोला, सीरीज में करंट हर रेसिस्टर से सेम जाता है, तो 12 ओम से भी यही करंट जाएगा। तो लिखिए since in series current is same across each resistors, each resistors, hence 0.67 ampere current will pass through 12 ohm resistors. इतना करंट पास होगा, सिर्फ 12 ओम से नहीं, इन सबसे 0.667 एम्पियर ही पास होगा, 0.2 एम्पियर, 0.2 ओम, 0.3 ओम सबसे। क्वेश्चन 10 में हमें बताना है कि 176 ओम के कितने रेसिस्टर्स पैरेलल में चाहिए 5 एम्पियर करंट को कैरी करने के लिए 220 वोल्ट लाइन पे। पहले देखिए इसमें गिवन क्या है, करंट गिवन है 5 एम्पियर, लिख लीजिए आप। पोटेंशियल डिफरेंस गिवन है 220 वोल्ट, 220 वोल्ट। तो पहले हम निकाल लेते हैं सर्किट की रेसिस्टेंस कितनी होगी। ओम्स लॉ से V equals to I R होता है, आर इक्वल्स टू हो जाएगा V upon I। तो V है 220 वोल्ट और ये है 5, तो 5 से करेंगे कैंसिल तो ये 44। तो कंबाइंड जो मतलब कि इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस है सर्किट का वो है 44 ओम। कह रहा है कि 176 ओम के कितने रेसिस्टर्स हम जोड़ेंगे पैरेलल में जिसका इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस इतना आ जाएगा। तो मैं एज्यूम कर लेता हूँ कि टोटल एक्स रेसिस्टर्स हम यूज़ कर रहे हैं 176 ओम के। Let X number of 176 ohm resistors used in parallel. तो पैरेलल के लिए इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस क्या होता है, वन अपॉन वन सेवेंटी सिक्स होगा plus one upon one seventy six up to X term तक जाएगा। क्यों? क्योंकि हमने एक्स रेसिस्टर्स लिए हैं 176 ओम के, पैरेलल में है तो पैरेलल में क्या होता है one upon R one, one plus one upon R two so on. यहाँ पे आर सेम है 176 और total X number of resistors हैं इतना गया। वन अपॉन वन सेवेंटी सिक्स को अगर आप एक्स टर्म तक ऐड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, one upon one seventy six into X हो जाएगा। जैसे 5 को अगर 4 टाइम्स तक ऐड करते हैं तो क्या होता है, 5 into four. Similarly one upon one seventy six को हमने एक्स, एक्स टर्म तक ऐड किया तो क्या हो गया, one upon one seventy six into X. ये हमें पता है ये कितना है 44 ओम, तो यहाँ लिख लीजिए वन अपॉन फोर्टी फोर।
तो one upon forty four equals to x upon one seventy six. तो forty four x equals to one seventy six, तो एक्स इक्वल्स टू हो जाएगा one seventy six upon forty four, और ये कैंसिल होके क्या होगा, फोर। तो हमें कितने चाहिए, फोर रेसिस्टर्स। देखिए hence four resistors of four resistors having 176 ohm resistance required. इस पार्ट में, इस पार्ट में इतना ही था, बाकी के जो क्वेश्चन रह गए वो मैं नेक्स्ट पार्ट में करूंगा। किसी भी पार्ट में कोई क्वेरी है कमेंट सेक्शन में पूछे, will get reply. Video अच्छा लगा तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। See you soon in next video. Thank you.